आज हम ये जो बर्फी बना करके त्यार करेंगे न ये कोई मावे से बन करके त्यार नहीं हुई और सब से खास बात है ये सुगर फ्री बर्फी है तो जिनको चीनी नहीं खानी है इस रक्षावंदन में जिनने एकड़म कसम खाए हुए है कि भाई हम तो चीनी वाली चीजे नहीं खाएंगे तो यह बिठाई आपके लिए है क्योंकि आज की यह बगैर शीनी के बंद करके त्यार हुई है आप इस रेस्पी को देखके आप गेस करके बताएं कि आखिर इस मिठाई का क्या नाम होगा और यह किस से बनी होगी बागी वीडियो स्टाट करने पर तो मैं आपको बताएं तुमकी कि आके लिए किस शीष की बर्फी है ऐसी मखन जैसी बनेगी ना कि आपका मन चाहेगा कि एक नहीं एक और पीस हो जाए इसका तोड की दिखाती हूं अंदर से बहुत सौफ और इंतम रसीली जैसी है यह यह देखी कितना जादा अच्छा इसका टे कि हमने और्द की डाल मीं हैं यहाँ पर हमें और्द की डाल को इस तरीक से भून लेना है तो लगातार सी ऑंप इससे बनकुल धीमी आश पर बोल दीजिए आप चाहे तो इस रेस्प्री और आप बहुत सारा दूद नहीं चाहिए है तो कम घी में कम दूद में बिना मिलाई बिना मावा पिना मिल्ट पॉटर बहुत ही बढ़िया सी जो बर्फी है यह बनकर के डेडी हो जाएगी तो अभी विसको गुंटे वे मुझे चार से पांच मिनट हो गए धीमियाज पर अब मैं इसमें एट करने वाली हूं सेमोलीना यानि की सूजी रवा जिसे हम बोलते हैं एक कफी हम इसमें सूजी या रवा एट कर देंगे दोनों एक ही जीजे होती हैं इसे भी हम इसके साथ में भूनेंगे तो पहले आप थोड़ जाले हम पस इसे अच्छी तरीके से रोश्ट कर लेंगे जैसे आप देखिए दोनों चीजों का अच्छे से कदर चेंज होने लगी उस स्टेज पर आप गैस को बंद कर दीजेगा अब देखिए लगबक आठ से दस मिनट हो चुके हैं धीमी आज पी मैंने लगातार जलात करेंगे बड़े परतन में ताकि यह जो है ठंडा हो जाए अच्छे से और इसके बाद ही हम इसका आगी यूज करेंगे तो यहां पर आप एक सॉस पैन लीजिए उसमें हम डालेंगे गोड़ तो यहां पे दिखिए नॉमन गोड़ ही हम यूज कर रहे हैं यह हमें जो है द चेणी से भी बना सकते हैं चीनी से यह रैशेपी विगी और यह अच्छा ही आईगा तो गोड़ से बनाएं तो अगर आप चीनी यूज करनी होगी और मतलब आप कुछ आशनी नी बनानी होगे अगर आप चीनी लें चाहें गुड़लें तो यह रेडी हो चुका है इसको हम साइट पर रखते हैं और यह दान दर सूजी भी ठंडी हो चुकी है तो इसे हम डाल देंगे एक इस तरीके से जार में और एक ग्राइनर जार में डाल करके इसे हम देंगे इसका बहुत अच्छा सा हम पाउडर बना लेंगी तो यहां पर इसका जो पाउडर है वो रेडी हो चुका है यह देखिए बिलकुल पाउडर सा बना लिया है हम देश का और अब हम इससे बरफी बिनाएंगे तो यहां पर एक बड़ा सा पैलन ले इसमें मैं एक हाई कप जितना है देसी घी उसकर रहे हूं तो घी को हमें मेल्ट होने के लिए छोड़ देना है तो जैसे कि हमारा मेल्ट हो चुका है हम इसमें पाउडर डाल देंगे डाल और सुजी का और इसे अब आपको वोनना होगा तो यहां पर आपको धीमी या मेडियम आज पर आप सब्सक्राइब और बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा तो वह चीज क्या करनी है जब मैं बताओंगी जब यह दाल थोड़े थोड़ी सी भून जाएगी तो भी फिलाल इसको भूनते हैं तो बस इसी तरीके से आप इसी लगातार चलाते रहें और इसको जब तक हलका कलर नई चेंज जाता है इसे भून दीजे अगर आप मावा डालना जाते हैं तो इसी स्टेश पे आप इसमें मावा भी डाल करके इसको भून सकते हैं मावे से इसका टेस्ट और भी ज्यादा बढ़ जाएगा पर आज की रिस्पीक लिए मैंने मावा बगेरा कुछ भी यूज नहीं किया है तो बस देखिए इसका हल्गा कलर चेंज होने लगा है यहाँ पर हम एक एक चमश करते हुए दूद एड़ करेंगी और पूरा जो टोटल दूद एड़ किया है मैंने वह इसमें छे चमश यानि की सिक स्टेवन स्पून दूद एड़ किया है तो यहाँ पर द दालने से आप देखेंगे कि जब आपकी बर्फी सेट होगी तो वह अंदर से रसीली रहेगी और कड़क नहीं पड़ेगी तो बस इसी तरीके से मैं भूंती जाओंगी और टूटल आपको मैं बता दू यहाँ पर मैंने से बारा से पंदा मिना धीमी आज पर विल्कुल ब तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छा लगें तो लाइक कीजिए गां वीडियो को अपने दोस्तों के साथ करना दूलेगा शेयर करने में क्या दरता है तुछ पी नहीं जाता है फ्री होता है शेयर कर दिजएगा वीडियो को बहुत अच्छा लगेगा और यह देखे इस तरीके से हमारी जो दाल है वो almost भुण चुकी है बहुत ही light हो गई है और अब हम जो है इसमें जो गुड़ का पानी था ना उसे छान करके इस तरह से डालेंगी इससे क्या होगा कि जो गुड़ की impurities है वो निकल जाएंगी और बस अब हमसे अच्छे से चला लेते हैं तो यह देखिए बिल्कुल गाड़ा हो गया है और तुरंट से इसने घी से फिट करना है स्टार्ट कर दिया है तो मतलब कि जितना हमने घी डाना था एक तिहाई कप आप उसमें भी थोड़ा कम कर सकते हैं और यह देखिए बहुत अच्छे से जो है यह पक चुका है अब इसम अच्छी तरीके से पक चुका है अब इससे हमारी बर्फी जो है वह अच्छे से सेट हो जाएगी तो बस अब हम गया इसको बंद कर देंगी और बंद करने की बाद जुहां मैं ऐसे इस तरह से एक ट्रे में टाल रही हूँ ट्रे को मैंने घीस नहीं किया है क्योंकि यह ग् स्टैशु घाले, और मोंस घाला कर तो इस तरह से मैंने हैं इसको टोपर से भर दिया है अगर आप चाहें तो इस पर पंपके जिस लगा सकते हैं जिसे और विजाता इसे सुन्दर बना सकते हैं इसको सुन्दर बनाना तो हमारे हाथ में है जितना आप इसमें ड्राइफ रोड डालोगे न यह उतना ही जड़ा सुन्दर हो जाएगी और बस अब मैं इसकी कटिंग कर ले रही हूं तो यह हमारी जो बर्फी है उरत डाल की यह बन क करना नीं पाएगा कि उरत डाल की बर्फी है वीडियो अच्छे लगी नाइक और शियर करना जाएगा कर दो